Hello everyone, आज हम सीखेंगे square count करना किसी भी symmetric figure में symmetric figure हमारी क्या होती है? symmetric figure होती है जिसमे row और column equal होती है जो हमारा ये square है इसमें कितनी two row है और two ही column है तो ये figure हमारी कैसी हुई? symmetric जिसमे row और column equal हो, वो symmetric figure होती है अगर यहाँ पर two cross three होता, two row होती, three column होती तब हमारी symmetric figure नहीं होती जो मैं आपको trick बताने जा रही हूँ, वो only symmetric figure के ही लिए है तो हम इसमे square count करना है, चलो start करते हैं सबसे पहले क्या करें हम इसमें number डालेंगे क्योंकि हमारे row column तो equal है, तो one और two अब हम क्या करेंगे, square count करने के लिए one का square plus two का square कितना होगा, one plus four equal five हमारे इसमें total कितने square है, five one, two, three, four और जो एक यह है, बड़ा वाला तो total हमारे कितने square है, five अब हम किसी बड़ी figure में count करते है इसमें भी हमारे, इसमें भी हमारे कितने square है चलो देखते हैं, इसमें भी row और column हमारी कैसी है, equal है तो यह figure भी हमारी कैसी है, symmetric जो यह वाले trick है, only हम symmetric figure में ही लगाएंगे सबसे पहले क्या करें, इसमें भी हम numbering कर लेंगे 1, 2, 3, 4, same trick इसमें करेंगे 1 का square, 2 का square, 3 का square और 4 का square 1 plus 4 plus 9 plus 16, कितने हुए, 30 तो total हमारे इसमें कितने square 1 रहे हैं, 30 आप count करके देख लेना, 30 ही बनेंगे Next, यह हमारी 5 क्रोज 5 की symmetric figure है इसे आप खुज से try करना, वीडियो पसंद आए तो like करना और चैनल को subscribe करना